Treatment of intermediate explosive disorder. We will discuss about the pharmacological and behavioral treatment. Pharmacological treatment की जब हम बात करते हैं तो उसमें हम डिफरेंट मेडिसिन्स की बात करते हैं जो कि अवेलेबल हैं and psychiatrist can prescribe them. तो इसको सिर्फ आपको ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि कौन कौन सी uh, जो मेडिसिन्स हैं वो साइकेट्रिस्ट प्रिस्क्राइब कर सकता है, लेकिन आपका यहाँ पर कोई काम नहीं है, आपने ये मेडिसिन्स कभी किसी को प्रिस्क्राइब नहीं करनी, ठीक है। uh, तो that is something. Three type of medicine जो है साइकेट्री की वो प्रिस्क्राइब की जा सकती हैं। Number one is the anti depressant, number two is the mood stabilizer, number three is the antipsychotic drugs. ये मेडिसिन आमतौर पे उस वक्त प्रिस्क्राइब की जाती हैं जबकि बच्चे का जो एग्रेसिव बिहेवियर होता है वो मैनेजेबल नहीं होता और पेरेंट्स और टीचर्स की बहुत ज़्यादा एफर्ट करने के बावजूद, थेरेपिस्ट की एफर्ट करने के बावजूद ये लग रहा होता है कि जो बिहेवियर या उसका जो एग्रेसिव आउटबर्स्ट हैं वो कंट्रोल में नहीं आ रहे, तो उस वक्त जो है बच्चे को समटाइम मेडिसिन जो हैं वो स्टार्ट करानी पड़ती हैं। तो बहरहाल this is something which you can give your recommendations to the psychiatrist and then the psychiatrist will have the final verdict about कि उसने मेडिसिन प्रिस्क्राइब करनी है या नहीं करनी है, और अगर करनी है तो कौन सा ग्रुप जो है वो उसने प्रिस्क्राइब करना है। Then we will talk about the behaviour therapy which mainly psychologist do. तो उसके अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, चूँकि उस बच्चे को एंगर का प्रॉब्लम होता है तो डेफिनेटली हम एंगर मैनेजमेंट के ऊपर जाएंगे और उसके अंदर डेवलप करने की कोशिश करेंगे सेल्फ़ कंट्रोल, ठीक है। जो सेल्फ़ कंट्रोल है वो डेवलप करने के लिए डिफरेंट वेज जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं। I will discuss few of them, जिनमें से नंबर वन जो है वो एबीसी मॉडल है। एबीसी मॉडल में हम आ, आ, जो क्लाइंट होता है उसको ये अवेयरनेस दिलाते हैं कि उसने अपने पास एक चार्ट जो है वो मेंटेन करना है जिसमें वो एंटीसीडेंट इवेंट लिखेगा, उसके बाद वो उसमें बिली अपना बिहेवियर लिखेगा एंड then the consequences लिखेगा, ठीक है। तो इस तरह का एक आप उसको बड़ा सा चार्ट देते हो जिसके अंदर A stand for antecedent event, B stand for behaviour and C stand for consequences. और यहाँ पर समटाइम हम उसे कहते हैं कि वो इंटेंसिटी रिपोर्ट करे एंड डेफिनेटली इससे पहले आपका डेट और टाइम का जो चार्ट स्केड्यूल है वो होगा, excuse me for my writing. तो डेट और जो टाइम है uh, उसका यहाँ पर रिकॉर्ड जो है वो देगा। Then the antecedent event यानी क्या हुआ था। फॉर एग्ज़ाम्पल वो ये कहता है कि मेरी मदर ने मुझे कहा था कि जो टॉयज़ जो हैं उनको आपने सही करके रखना, यानी अपना जो रूम है उसको ठीक करके करके रखें। तो उस पर उसका जो बिहेवियर था वो क्या था कि उसने येल करना शुरू कर दिया, स्क्रीम करना शुरू कर दिया, उसने अपनी मदर को कहा मैं ये नहीं करूँगा, आप हर वक्त मुझे ये कहती रहती हैं, I don't want to do this thing. और उसका कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ कि ही और she was started to cry, या उसने अपने कमरे को मज़ीद ख़राब कर दिया।
जो भी उसका कॉन्सिक्वेंस था वो यहाँ पर आ जाएगा एंड then वो उसकी रिपोर्ट करेगा इंटेंसिटी के कितनी इंटेंसिटी के ऊपर वो चीज़ हुई थी, हंड्रेड वन से लेके हंड्रेड तक। हंड्रेड का मतलब है बहुत शदीद और वन का मतलब है बहुत कम। तो इस तरह जो है हमारे पास उसकी जो है बेस लाइन चार्ट सा जो है आ जाएगा। अब ये जो चार्ट है ये बेसिकली हेल्प करेगा उस बच्चे को ये अंडरस्टैंड करने में कि कौन-कौन सी सिचुएशंस होती हैं जहाँ पर वो अपना जो बिहेवियर है एग्रेसिव बिहेवियर एग्जिबिट करता है और किन सिचुएशन में उसको अपना सेल्फ जो है कंट्रोल डेवलप करने की ज़रूरत है। तो जब हमारे आ, उस हमारे पास ये एक चार्ट उसका जो है वो वीक बेसिस के ऊपर आ जाएगा तो उसके बाद हम उसे एंगर रिड्यूसर्स की तरफ लेके जाएंगे। एंगर रिड्यूसर्स क्या होते हैं कि हम उसे कहेंगे ओके अब आपको ये पता चल गया है कि ये ये सिचुएशंस हैं जहाँ पर आपको एंगर आ सकता है, तो आपने क्या करना है, अगर आपको जैसे ही लगे कि आपको गुस्सा आने लगा है तो आप डीप ब्रीदिंग करें, आप उस जगह से जा सकते हैं, आप बैकवर्ड काउंटिंग कर सकते हैं, आप पिलो पंचिंग कर सकते हैं। तो इस तरह जो एंगर रिड्यूसर्स हैं वो उसको हम इंट्रोड्यूस कराते हैं ताकि वो येल करने के बजाय या एग्रेसिव आउटबर्स्ट शो करने के बजाय इन टेक्निक्स को यूज़ करते हुए अपने एंगर को कंट्रोल करने की और अपने ऊपर सेल्फ कंट्रोल डेवलप करने की कोशिश करें। Then self evaluation, then we asked him और हर कि आपने वीकली बैठ के ये मेज़र करना है कि लास्ट टाइम जब वो सिचुएशन हुई थी तो आपने कैसे बिहेव किया था और अब जो वो सिचुएशन हुई है तो आपने कैसे बिहेव किया है और क्या आपको उन दोनों के अंदर किसी किस्म की इम्प्रूवमेंट जो है वो फील हो रही है या नहीं हो रही। We can do this thing in the session too कि जैसे हम उसकी कोई लास्ट बेस लाइन लेंगे और फिर कोई न्यू जो बेस लाइन है वो लेंगे और फिर हम उसके अंदर जो डिफरेंस है उसके बिहेवियर का वो उसको आ, दिखाएंगे ताकि वो उससे अपनी सेल्फ को एवेल्यूएट कर सके कि उसका सेल्फ कंट्रोल जो है वो डेवलप हो रहा है या नहीं हो रहा। Then we can also use the traffic light technique. Traffic light technique क्या है, इसमें हम उसको, जैसे आपको पता है ट्रैफिक की तीन लाइट्स होती हैं, एक रेड हो गई, ठीक है, एक येलो हो गई और एक क्या हो गई, ग्रीन हो गई। तो हम उसमें हम उसको ये बताएंगे कि जैसे ही आपका एंटीसीडेंट इवेंट होता है, यानी ऐसी सिचुएशन जो कि आपको प्रवोक कर सकती है, जैसे ही वो आपके सामने आए तो आपने अपने जहन के अंदर इमेजिन करना है किस चीज़ को, रेड लाइट को। और जैसे ही आपके जहन में रेड लाइट आए आपने किसी भी किस्म का कोई बिहेवियर शो नहीं करना। उसके बाद आपने सिचुएशन को एनालाइज करना है और अंडरस्टैंड करना है by thinking the yellow light. और जब आप उस पूरी सिचुएशन को अंडरस्टैंड कर लो, एनालाइज कर लो और कोई चीज़ डिसाइड कर लो, then you think about the green light and then you will exhibit the behaviour which will be more calm than the one which you exhibit as you see the situation. तो इन डिफरेंट तरीक़ों को यूज़ करते हुए हम उसको एंगर मैनेजमेंट जो है वो उसके अंदर डेवलप करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता वो अपना सेल्फ़ कंट्रोल जो है वो रीगेन कर सकता है। Thank you.